करोगे। लॉन्ग पुल की तो अभी तो जो साथ एक जगह सेवन सी से एन ऑर्गेनिक कंपाउंड का मास कहाँ होंगे कॉर्नर, तो ये एन का मास ऑर्गेनिक कंपाउंड वाले तो है सेंटर पर, डिस्टेंस पर अगर लेफ्ट मिलता है तो देखो कवर्ड फ्रैक्शन कितना है। अच्छा, एफसीसी को सीसीपी भी बोलते हैं, आगे जाके जब पैकिंग अरेंजमेंट देखेंगे तो वहां से क्लियर हो जाएगा। अब देखो एफसीसी अगर हम देखें तो एफसीसी हमें इस तरह का दिखेगा, पार्टिकल्स कॉर्नर पर है, प्लस ईच फेस के सेंटर पर भी पार्टिकल्स हैं, तो ईच फेस के सेंटर पे डॉट लगा के शो कर रहे हैं। पार्टिकल्स कॉर्नर पर हैं प्लस हर फेस के सेंटर पर हैं, देख सकते हो। अच्छा, अब कॉर्नर पे हर फेस के सेंटर पे तो तुम ऐसे देखो, simple cubic जो अरेंजमेंट है, अगर उसमें हर फेस के सेंटर में एक एक डाल दो पार्टिकल तो एफसीसी आ जाएगा। अच्छा, simple cubic को याद करो, क्या फेस के सेंटर पे इतनी जगह थी कि आइडेंटिकल पार्टिकल आ पाए? बिल्कुल नहीं थी। फेस के सेंटर में इतनी स्पेस नहीं थी कि आइडेंटिकल पार्टिकल आ पाए। फिर भी जबरदस्ती अगर रख दिया पार्टिकल तो क्या होगा? जबरदस्ती अगर रख दिया तो कॉर्नर वाले दूर दूर भाग जाएंगे। तो बस वही अरेंजमेंट है एफसीसी। एफसीसी में भी कॉर्नर वाले दूर दूर हैं, इसका मतलब कोई कॉर्नर वाला आपस में टच नहीं करता, लेकिन सभी फेस सेंटर वाले को टच करते हैं। तो अगर यहाँ पे हम फेस का क्रॉस सेक्शन लेते हैं तो फेस के क्रॉस सेक्शन में हमें दिख जाएगा पार्टिकल्स कैसे अरेंज है। एक तो फेस सेंटर वाला, फेस का क्रॉस सेक्शन देखो कैसा दिखेगा, स्क्वायर, और इस तरीके से पार्टिकल्स का अरेंजमेंट दिखेगा उसमें।
फेस का क्रॉस सेक्शन ऐसा दिखेगा। अब ये कुछ कुछ मिलता जुलता लग रहा है बीसीसी वाले क्रॉस सेक्शन से, लेकिन फर्क क्या है? बीसीसी में हमने मिड से काटा था क्यूब को, तो क्रॉस सेक्शन में जो बन रहा था शेप वो रेक्टेंगल था, जबकि यहाँ पे स्क्वायर बन रहा है। ठीक है ना भाई? अब स्क्वायर बन रहा है तो हम ये डिस्टेंस ले रहे हैं ए बी, और ए बी में कितने आर आ रहे हैं चेक करो, तो दिख रहा है ए बी में फोर आर आ रहे हैं। और ए बी अगर यहाँ से मेज़र करें तो ए बी ये है, तो ए बी फोर आर के बराबर है, साथ में ए रूट टू भी है। तो एक रिलेशन तो हमें वैसे ही मिल गया कि फोर आर की वैल्यू ए रूट टू के बराबर है, four R is equal to A root two. Now दूसरा पॉइंट फिर वैसे ही रिपीट कि कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा। कोऑर्डिनेशन नंबर मतलब नियरेस्ट नंबर ऑफ पार्टिकल। तो अगर nearest number of particle check करना है तो तुम ऐसे देखो कि कॉर्नर के सबसे क्लोज कौन सा पार्टिकल है, कॉर्नर के सबसे क्लोज कौन सा है, तो दिख रहा है कि कॉर्नर के सबसे क्लोज, सबसे क्लोज ये फेस सेंटर वाला है, मैं मार्क कर रहा हूँ, सबसे क्लोज ये फेस सेंटर वाला, एक तो लेफ्ट फेस का, दूसरा बॉटम वाले फेस का, और तीसरा ये फ्रंट वाले फेस का। तो कॉर्नर से तीन पार्टिकल क्लोजेस्ट हैं, लेफ्ट वाला, बॉटम वाला एंड फ्रंट फेस का। अब ये कॉर्नर टोटल आठ यूनिट सेल में कॉमन है, एक यूनिट में ऐसे तीन पार्टिकल हैं क्लोजेस्ट, तो आठ में कितने होंगे? आठ में होंगे एट इंटू थ्री। लेकिन ये जिन आठ में कॉमन हम गिन रहे हैं, जिन आठ यूनिट सेल में टोटल, तो ये पार्टिकल कॉमन होंगे कि नहीं फेस सेंटर वाले? भाई ये इस वाली यूनिट सेल का है तो बगल वाली का भी पार्ट है, लेफ्ट वाली। ये पार्टिकल इस यूनिट सेल का है तो इसके फ्रंट वाली यूनिट सेल का भी है, ये इसका है और इसके नीचे वाली यूनिट सेल का भी है। इसका मतलब हर पार्टिकल दो दो बार काउंट हो रहा है, तो दो दो बार तो इफेक्टिव कितना आ जाएगा? ट्वेल्व। तो देखो यहाँ से कोऑर्डिनेशन नंबर की वैल्यू कितनी आ गई भाई? कोऑर्डिनेशन नंबर की वैल्यू आ गई ट्वेल्व। क्लियर है पॉइंट? ओके। फिर अगला पॉइंट वैसे ही effective number of particle.
देखो effective Number of Particles अगर हम निकालें तो तुम ऐसे सोचो कि भाई बाउंड्री वाले तो शेयर्ड हैं और जो इनसाइड हैं वो कंप्लीट हैं यहाँ, लेकिन सारे ही बाहर है, मतलब इनसाइड तो कोई आ ही नहीं रहा। इसमें आठ तो कॉर्नर वाले हैं, कॉर्नर वालों का contribution one by eight plus plus अगर देखो तो हर फेस के सेंटर पर है भाई, हर फेस के सेंटर पे मान लो ये रूम है, रूम में एक ये फेस है, तो ये फेस इस वाली यूनिट सेल का भी पार्ट होगा और इसके पीछे वाली यूनिट सेल का भी। तो फेस पे रखा पार्टिकल दो यूनिट सेल में कंट्रीब्यूट करेगा, आगे वाली और पीछे वाली, तो दो में कंट्रीब्यूट करेगा तो फेस के सेंटर पे तो ऐसे सिक्स पार्टिकल है ना भाई, और फेस के सेंटर पे ऐसे सिक्स पार्टिकल हैं, दो यूनिट सेल में ये कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तो कंट्रीब्यूशन हो गया हाफ, तो सिक्स इंटू हाफ ये हो गया थ्री, तो इफेक्टिव पार्टिकल कितना आ रहा है फोर, कॉर्नर वालों से वन इफेक्टिव और फेस सेंटर वालों से थ्री इफेक्टिव, तो इस केस में इफेक्टिव पार्टिकल आ रहा है फोर। एंड पैकिंग फ्रैक्शन, तो जब चार पार्टिकल हैं तो four into four by three pi R cube, ये वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेंगे, divided by volume of unit cell A cube, तो पैकिंग फ्रैक्शन भी निकल आएगा। और ए की वैल्यू जब डालोगे तो इस केस में पैकिंग फ्रैक्शन आता है पॉइंट सेवन फोर, इसका मतलब seventy four percent space occupied है बाय the particle. Clear है भाई? मेरे ख्याल से ऑल क्लियर मामला लग रहा है, कुछ का तो गया ऑल क्लियर। दोबारा देखो वीडियो, ठीक है ना, ध्यान से सुनो, क्योंकि कई बार जब एडवांस लेवल पे हम जाते हैं तो हैमरिंग ज़्यादा होती है, और हैमरिंग ज़्यादा होती चीज़ें ऊपर से निकलनी शुरू हो जाती हैं, तो हमें बार बार रिवाइज करके उसको नीचे लाना होता है, मेंटेन करना होता है। हल्के फुल्के लेवल में पढ़ोगे तब तो कोई दिक्कत नहीं, ऊपर के लेवल में पढ़ोगे तो दिक्कत आती है, सबको ही आती है, बट वो क्या करता है उसको बार बार रिवाइज करके, समझ के, प्रैक्टिस करके मेंटेन करता है। तो ऐसे तुम्हें भी चीज़ें मेंटेन करनी है, बहुत सी चीज़ें एक बार में समझ में आएँगी, बहुत सी नहीं आएँगी। अब अगर नहीं आ रही तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको रिवाइज करके दोबारा से पढ़ के मेंटेन करो। अच्छा, कैलकुलेशन अगर देखें तो सब में सिमिलर टाइप की चल रही, जैसे simple cubic में थी उसी से मिलती जुलती बीसीसी में, उसी से मिलती जुलती एफसीसी टाइप के अरेंजमेंट में थी ना। इसमें भी नेक्स्ट नियरेस्ट वगैरह एक बार चेक कर लिया जाए क्या? चलो तुम लोग बोल रहे हो तो चेक कर लेते हैं। देखो नियरेस्ट नंबर ऑफ पार्टिकल तो मिल रहे हैं हमें ट्वेल्व और डिस्टेंस इनकी ए रूट टू है। अब नेक्स्ट नियरेस्ट और उनकी डिस्टेंस ये चेक करना है। चेक करते हैं भाई, ठीक है, पहले बना लिया जाए। कॉर्नर वाले तो बड़े बना रहे हैं और फेस सेंटर वाले जो हैं उनको डॉट्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट करेंगे। फेस सेंटर वालों को हम डॉट्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हैं ताकि डायग्राम थोड़ा सा नजर आए क्लियर। ठीक, ये बन गया एफसीसी। अब देखो जब नियरेस्ट हमने चेक किया था तो नियरेस्ट चेक कर लिया था कि कॉर्नर से फेस सेंटर वाले, जैसे ये है एक, दूसरा ये है और तीसरा ये है। ये पार्टिकल जो रेड से मार्क किए मैंने, ये सारे नियरेस्ट हैं इस कॉर्नर से। नेक्स्ट नियरेस्ट पे जाओगे तो जरा चेक करो भाई अगली बड़ी दूरी कौन सी है। तो अगली बड़ी दूरी हमें दिख रही है ये वाली की अगली बड़ी दूरी तो भाई यही है। तो ए डिस्टेंस पर लेफ्ट में तो ए डिस्टेंस पे राइट में मिलेगा, ए डिस्टेंस पर बैक में तो ए डिस्टेंस पे फ्रंट में भी मिलेगा, ए डिस्टेंस पे ऊपर तो ए डिस्टेंस पर नीचे भी मिलेगा। तो पार्टिकल जो हमें मिलेंगे वो कितने मिलेंगे, सिक्स, नेक्स्ट नियरेस्ट वाले। तो नेक्स्ट नियरेस्ट पार्टिकल है सिक्स और डिस्टेंस है ए। रिपीट हुआ कि नहीं पुराना चीज? अच्छा, अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट टू नेक्स्ट। अब नेक्स्ट टू नेक्स्ट में मुझे एक डाउट हो रहा है भाई कि नेक्स्ट टू नेक्स्ट ये होना चाहिए या ये होना चाहिए। देखो ब्लू से मार्क कर रहे हैं, नेक्स्ट टू नेक्स्ट में दो हैं, डाउट हो रहा है, एक तो इस पे डाउट हो रहा है मुझे और दूसरा इस पे भी डाउट हो रहा है, कौन सा होगा? तो देखो अगर इस डिस्टेंस को हम ए बोल रहे हैं, इसको हम बी बोल रहे हैं और इसको सी बोल रहे हैं, तो ए बी तो हमें पता है कि क्या है, ए बी क्या है? ए बी फेस डायगोनल है कि नहीं? तो ए बी कितना होगा? ए रूट टू होगा, याद है कि नहीं? ए बी तो होगा ए रूट टू, लेकिन ए सी कितना होगा? ए सी अगर चेक करो तो चाहो तो पाइथागोरस लगा के चेक कर सकते हो कि यहाँ से ये ट्राइंगल बनाओ, इसको बी बोल दो और ए बी सी ट्राइंगल से निकाल लो ए सी। तो मैं बता देता हूँ कि ए सी की वैल्यू आती है ए रूट वन पॉइंट फाइव। ए सी कितना आता है? ए रूट वन पॉइंट फाइव, ये जो छोटा है, और ए सी ए रूट वन पॉइंट फाइव आ रहा है और छोटा है, इसका मतलब हुआ कि जो थर्ड नियरेस्ट है या नेक्स्ट टू नेक्स्ट है, तो थर्ड नियरेस्ट पार्टिकल कितने मिलेंगे और डिस्टेंस कितनी होगी? तो डिस्टेंस तो हमें दिख गई ए रूट वन पॉइंट फाइव, मिलेंगे कितने? अब जरा चेक करो कौन से वाले हैं ऐसे जो एसी टाइप के दिख रहे हैं, इनको अलग-अलग कलर से कर देते हैं। ठीक है भाई, इसको तो ए बी वाले को ग्रीन कर दे रहे हैं ताकि डिस्टर्ब ना करे। एसी वाली डिस्टेंस हमें चेक करनी है, तो एसी वाली डिस्टेंस एक तो भाई ये हुई एसी, एक ऐसी डिस्टेंस ये वाली भी तो मिलेगी बैक वाले फेस का सेंटर, और ऐसे ही ये टॉप वाले फेस का सेंटर। देखो तीन येलो लाइन, देखो इस यूनिट सेल में छह फेस हैं, तीन फेस तो कॉर्नर से जुड़े हैं और तीन फेस कॉर्नर से नहीं जुड़े हैं। तो जो तीन फेस कॉर्नर से जुड़े हैं उनकी डिस्टेंस कॉर्नर से है ए बाई रूट टू, और जो तीन फेस कॉर्नर से नहीं जुड़े हैं, अरे यहाँ पे देखो भाई एक गड़बड़ी हो गया भाई, ये गलत लिखा है, ये ए बाई रूट टू होना चाहिए, है ना, ये बाई रूट टू होना चाहिए। तीन फेस जो कॉर्नर से जुड़े हैं और तीन नहीं जुड़े हैं, तो तीन जो जुड़े हैं उनकी डिस्टेंस तो ए बाई रूट टू है, और तीन जो नहीं जुड़े हैं उनकी distance A root one point five है। अब नहीं जुड़े वाले ये येलो लाइन से मार्क है, देखो वन टू थ्री। अब इस यूनिट सेल के अंदर ये तीन मिल रहे हैं ऐसे पार्टिकल, तो ये कॉर्नर कितनी यूनिट सेल में कॉमन है? ये कॉर्नर कॉमन है कितनी में?
कितनी में? आठ में। तो आठ में ऐसे कितने मिलेंगे? आठ में ऐसे एट इंटू थ्री मिलेंगे कि नहीं? लेकिन जिन आठ में ये कॉमन है उनमें से कोई भी ये वाला पार्टिकल दो यूनिट सेल में कॉमन नहीं नजर आ रहा, क्योंकि ये वाला पार्ट, ये कॉर्नर देखो, ये यूनिट सेल है, इसके बगल में है, इसके नीचे है, आगे है, पीछे है, तो ये वाला उनमें कहीं भी नहीं आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पे हमें हाफ करने की जरूरत नहीं है। तो नेक्स्ट टू नेक्स्ट नियरेस्ट या थर्ड नियरेस्ट पार्टिकल्स जो मिलेंगे नंबर में, वो कितने मिलेंगे? वो मिलेंगे ट्वेंटी फोर। ठीक है भाई, इस तरह से चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, बट तुम मार्किंग करते रहो, अपने आप ही आ जाएँगी चीजें। क्लियर है? ये हटा देना, इसको गलती से लिख दिया था, ए बाई रूट टू होती डिस्टेंस, क्योंकि कॉर्नर से फेस सेंटर वाला हम चेक कर रहे हैं। तो समरी देखो, simple cubic में इफेक्टिव पार्टिकल वन, बीसीसी में इफेक्टिव पार्टिकल टू, एफसीसी में effective particle four. Simple cubic में पैकिंग फ्रैक्शन point five two four, BCC में पॉइंट सिक्स एट और यहाँ पे एफसीसी में पॉइंट सेवन फोर। ठीक है, simple cubic में अगर देखें तो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स, बीसीसी में कोऑर्डिनेशन नंबर एट, एफसीसी में coordination number twelve. Simple cubic में ए और आर का relation A equal to two R, BCC में four R equal to A root three, FCC में four R equal to A root two. Clear है पॉइंट? तो इस तरीके से चीजें हम चेक कर सकते हैं। ठीक है भाई, समझ में आया? ओके, कुछ ना आया हो तो दोबारा से देखना, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँगी। क्वेश्चंस पर अगली क्लास में हम लोग चलेंगे। पेजेस में समराइज करता हूँ पीछे एक एक करके। देखो ये सारी कैलकुलेशन पुरानी, इससे पहले देखते जाओ, रिपीट करो दिमाग में। ठीक है ना, ये कैलकुलेशन हम लोगों ने की थी, फिर इसके पहले बेसिक डेफिनेशन थी। तो आज की क्लास में इतना ही कर रहे हैं, बाकी नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ कैलकुलेशन वाला पार्ट लेंगे, डिस्टेंस वगैरह, वॉइड्स क्या होते हैं, पैकिंग क्या होती है, इन पर हम बात आगे करेंगे। ओके।